सीवान के जीरादेई से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, जहां पर बहुत बड़ा एक हादसा हुआ है, जिसमें एक सिपाही की मौत हो गई है। बताते चले कि जिरादेई थाने के पुलिस पेट्रोलिंग कर रही थी और सड़क के किनारे खड़ी थी। उसी दौरान पीछे से आ रही पाइप से लदी कंटेनर की गाड़ी ने एक सिपाही को अपने चपेटे में ले लिया और उसे धक्का मारते हुए घसीटते हुए गड्ढे में जाके उस सिपाही के ऊपर कंटेनर पलट गई, जिसको लेकर सिपाही की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। तो सीवान के जीरादेई से बहुत बड़ी खबर है, जहां पर कंटेनर पलट जाने से सिपाही की मौत हो गई है। सिपाही का नाम अवधेश यादव बताया जाता है, जो जीरादेई थाना में ही पद स्थापित था और पेट्रोल और जब यह सिपाही अपने गश्ती दल के साथ पेट्रोलिंग कर रहा था, उसी दौरान सड़क किनारे ये लोग खड़े थे और फिर कंटेनर ने इसे धक्का मार दिया, जिसके कारण कंटेनर सिपाही के ऊपर ही पलट गई और उसको लेकर सिपाही अवधेश यादव की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। हालांकि सिपाही का जो शव है वो कंटेनर के नीचे कुछ देर तक दबा रहा, लेकिन आ, सिवान के एएसपी कांतेश मिश्रा घटना स्थल पर पहुंचे और जेसीबी मशीन बुलाई गई और फिर जाकर के कंटेनर को हटाया गया तो बॉडी निकाली गई। तो सिवान के जिरादेई थाना इलाके से बहुत बड़ी खबर आ रही है, जहां पर एक सिपाही की अनियंत्रित कंटेनर ने धक्का मार दी है तो घटना स्थल पर ही उसकी मौत हो गई है। और यह घटना भंटा पोखर गांव के नजदीक की है, जहां पर एक सिपाही हादसे का शिकार हो गया है। हालांकि इस घटना के बाद से जो कंटेनर का चालक है उसे पुलिस हिरासत में ले लिया गया है और पूछताछ उससे चल रही है। तो ये आप सीधी तस्वीरें देख रहे हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से कंटेनर पलटा हुआ है और भंटा पोखर गांव के पास की घटना है, जब जीरादेई थाने की पुलिस पेट्रोलिंग के लिए निकली हुई थी और ये लोग गश्ती दल के साथ जो सिपाही थे वो सड़क के किनारे खड़े होकर के पेट्रोलिंग कर रहे थे, चेकिंग कर रहे थे। उसी दौरान कंटेनर पीछे से आई और पुलिस को धक्का मारते हुए एक गड्ढे में जा पलटी और सिपाही के ऊपर कंटेनर पलट जाने से सिपाही नीचे दब गया, जिसके कारण सिपाही अवधेश यादव की घटना स्थल पर ही मौत हो गई है। ये आपको हम एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं कि किस तरह से कंटेनर पलट पर आपको हम ATN LIVE पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं कि किस तरह से कंटेनर पलटा हुआ है और वहां पे रेस्क्यू ऑपरेशन एएसपी के नेतृत्व में जारी है। सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं सिर्फ ATN LIVE पर कि किस तरह से एक सिपाही की मौत हो गई है कंटेनर पलट जाने से और वहां पर एएसपी कांतेश मिश्रा अपने दल बल के साथ पहुंचे हुए, जेसीबी मशीन को भी बुलाया गया है। बहुत जल्द सिपाही के शव को निकाल लिया जाएगा और उसके बाद उसे अंतिम विदाई दी जाएगी। ATN LIVE के लिए जीरादेई से रवि कुमार सिंह की रिपोर्ट।